The ranveer show clips में आपका स्वागत है, जहां आप झट झट से बहुत कुछ सीख सकते हो।
It is not advisable parents को कि टू इयर्स से नीचे आप उनको screen time दिखाएं, क्योंकि आप जैसी आदत डालोगे वो वैसी पड़ जाएगी।
<laughs> बेबी शार्क देखना है।
तो अगर उनको दिखाओगे ही नहीं तो उनको पता ही नहीं होगा क्या है baby shark.
<laughs> Less than two years दिखाओ ही मत, स्क्रीन है ही नहीं उनकी दुनिया में।
No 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 जो गाइडलाइंस हैं screen time की, दो साल से नीचे बच्चों को screen time बिल्कुल भी नहीं देना चाहिए। दो से पाँच साल के बच्चों को अगर आप screen time दे रहे हैं तो it should be maximum of one hour, provided तीन पॉइंट ही होने चाहिए।
hmm.
एक, वो एक घंटा जो आप screen time दे रहे हो वो एट अ स्ट्रेच नहीं होना चाहिए, उसको आप डिफरेंट पार्ट्स में डिवाइड करके दो। दूसरा, जो आप screen time बच्चों को दे रहे हैं उस screen time में को व्यूइंग होनी चाहिए, मतलब खाली बच्चा अकेले फ़ोन लेके बैठा हुआ है ऐसे नहीं, आपके सुपरविजन में बच्चा वो screen time हो। इससे क्या एडवांटेज होती है कि वो स्क्रीन अगर देख रहा है बच्चा ऐसे तो वो सिर्फ वन वे कम्युनिकेशन होगी, वो इंटरेक्ट नहीं करेगा। अगर आप साथ में बैठ के देखोगे तो आप बच्चे से क्वेश्चन भी करोगे कि आप क्या समझ आया आपको, क्या देखा आपने, क्या अंडरस्टैंडिंग थी, तो वो थोड़ा सा इंटरेक्टिव हो जाता है।
हम्म। वाह।
तो that is gives a positive impact instead of negative impact.
Hmm.
And तीसरा एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये जो screen time हम देते हैं मोबाइल या टीवी का, वो should not be associated with meal time और नैप टाइम। मतलब उसको खाने के दौरान स्क्रीन स्टार्ट ना करें, ऐसी आदत ना डालें, और सोने के टाइम पे ना डालें। क्यों? अगर आप बच्चे को खाने के दौरान मोबाइल दिखाना स्टार्ट कर दोगे एट एन अर्ली एज, तो वो बिल्कुल खाने को अप्रिशिएट नहीं करेगा, वो बिल्कुल रोबोट की तरह बस खाता रहेगा टीवी देख के, वो कभी भी फूड को अप्रिशिएट नहीं करेगा, वो कभी भी positive association with the food नहीं आएगा।
हम्म।
दूसरा, screen time को नैप टाइम सोने के दौरान बिल्कुल नहीं देना बच्चे को। क्यों? क्योंकि जो बच्चे का screen time होता है उससे बच्चे के ग्रोथ, आपका स्लीप हार्मोन जो रहता है मेलेटोनिन, उसके प्रोडक्शन इम्पेयर होती है, तो वो बच्चे की स्लीप साइकिल को डिस्टर्ब करेगा, एंड स्लीप डिस्टर्ब रहेगी तो बच्चे की ग्रोथ भी इफेक्ट होगी।
जी। आई पर्सनली फील कि इस screen time के टॉपिक को लेकर थोड़ी सी बातें करनी चाहिए, और यहाँ ना हम इस टाइमलाइन को भी थोड़ा सा तोड़ेंगे, we'll move away from it, क्योंकि ये screen time का प्रॉब्लम सिर्फ under two years of age के बच्चों का प्रॉब्लम नहीं है, मतलब हर किसी का प्रॉब्लम है।
ट्रू, true, that is true.
जितने भी डॉक्टर्स आज तक शो पर आए हैं उन सारों ने नींद के बारे में बात करी कि नींद बहुत ज़रूरी होती है, और शायद नींद का सबसे बड़ा दुश्मन screen time है।
Screen time है, that is true.
जनरली स्पेशली बच्चों के पर्सपेक्टिव से, टीनेजर्स के पर्सपेक्टिव से भी आप क्या कहना चाहोगे screen time, Social Media इन सारी चीज़ों को लेकर?
Research have proven that excessive screen time से बच्चों के लर्निंग डिसऑर्डर्स हो रहे हैं, बच्चे के सोशल स्किल्स ख़त्म हो रहे हैं, बच्चों के कम्युनिकेशन स्किल्स ख़त्म हो रहे हैं। आप उन बच्चों को पांच लोगों के बीच में बिठा दो, वो बाकी बच्चों से इंटरेक्ट ही नहीं कर पा रहे हैं। वो जो Screen Time है वो इतना ज़्यादा बच्चों को डोपामीन रश दे रहा है कि उनको सारी नॉर्मल एक्टिविटीज़ बहुत बोरिंग लगने लग गई हैं। उनसे अगर फ़ोन ले लो तो वो बहुत चिड़चिड़े हो जाते हैं। तो all these are the side effects of excessive screen times. And also screen time से बहुत ज़्यादा केसेस ऑफ वर्चुअल ऑटिज्म बढ़ रहा है।
वर्चुअल ऑटिज्म मतलब?
या वर्चुअल ऑटिज्म एक बेसिकली न्यूरो बिहेवियरल डिसऑर्डर है जिसमें ना ही सिर्फ स्पीच डिले होता है बल्कि सोशल डिले भी रहता है। वो इंटरेक्ट नहीं कर पाते हैं सोशली, वो अकेले रहते हैं। And these days in general अगर ऑटिज्म की बात करूं, one in sixty four children in India are suffering from autism
क्यों?
because number one it is genetics, number two बच्चों का Screen Time बहुत बढ़ रहा है जिसकी वजह से ये वर्चुअल ऑटिज्म हो रहा है, and number three environmental factors. Environmental factors में आपके क्या आते हैं, जैसे exposure to air pollution, exposure to harmful toxins like artificial preservatives जो हम खा रहे हैं, हमारा जो इन्वायरमेंट है, we are all surrounded with pesticides, chemicals.
जी।
Also mothers का जो लाइफस्टाइल है, मदर्स जो डाइट ले रही हैं, समटाइम्स अल्कोहल ले रही हैं या सब्सटेंस अब्यूज़ कर रहा है, that is also linked with autism. Parents की शादी लेट हो रही है तो लेट मैरिजेस की वजह से भी the child is at risk of autism. बहुत ज़्यादा छोटे बच्चे भी अब सर्वाइव कर पा रहे हैं, प्री मेच्योर बच्चे सर्वाइव कर पा रहे हैं, एंड प्री मेच्योर बच्चे are also at risk of autism. So these are the risk factors जो ऑटिज्म को कंट्रीब्यूट करते हैं।
ऑटिज्म होता क्या है?
ऑटिज्म एक बेसिकली न्यूरो बिहेवियरल डिसऑर्डर है जिसमें बच्चे में स्पीच डिले तो थोड़ा होता है कि वो जो नॉर्मल बच्चे हैं उनके कंपैरेटिवली लेट बोलते हैं, साथ में सोशल इंट्रैक्शन नहीं है उनका। पांच ऐसे साइंस जो बच्चों में पाए जाते हैं अगर आपका बच्चा ऑटिस्टिक है डेढ़ साल से ऊपर। Number one, poor eye contact. आप बच्चे से बात करेंगे तो वो आंखों में आंखें मिला के बात नहीं करते हैं, वो इधर उधर देखेंगे। Number two, poor response to name. आप उनको आवाज़ दें वो एक बारी में नहीं सुनते हैं, आपको दो तीन बार आवाज़ देनी होगी तब वो सुनेंगे।
जी।
नंबर थ्री, नो पॉइंटिंग। मतलब आप उनसे पूछो, डेढ़ साल के बच्चे को पॉइंटिंग आनी चाहिए, अगर वो बोलता भी नहीं है तो पॉइंटिंग आनी चाहिए। जैसे आप उनसे बोलो कि फ़ैन कहाँ है, लाइट कहाँ है, नोज़ कहाँ है, पॉइंटिंग करनी चाहिए चाहे वो बोले ना।
हम्म।
नंबर फोर, स्पीच डिले, बाकी बच्चों के मुकाबले वो लेट बोल रहे हैं। एंड नंबर फाइव, वो अकेले रहना पसंद करते हैं, ग्रुप में नहीं वो पार्टिसिपेट करते हैं, वो अकेले खेलते हैं। अकेले में अगर उनको व्हील्स मिल जाए तो उसको रोटेट करते रहेंगे, अकेले में खेलते हैं वो, बाकी बच्चों के साथ नहीं खेलते हैं। तो अगर ये साइंस, इनमें से कोई भी साइंस आपको अपने बच्चे में दिखते हैं डेढ़ साल से ऊपर, तो do consult your paediatrician and get your child screen for autism.
बच्चे कब बोलने लगते हैं?
बच्चे सिक्स मंथ से आपके बैबलिंग वगैरह करते हैं, तो बच्चे का by one year one to two words आ जाना चाहिए, but upper limit is eighteen months.
हम्म
Eighteen months तक अगर बच्चा एक से दो वर्ड नहीं बोलता, स्पेसिफिकली अगर उसकी एक्सप्रेसिव लैंग्वेज नहीं है, वर्बल कई बार लेट भी होती है, दो तरह की लैंग्वेज होती है, एक वर्बल एक नॉन वर्बल। वर्बल में क्या रहता है कि बच्चा बोल रहा है, एक नॉन वर्बल लैंग्वेज होती है जिसमें बच्चा साइंस करके बता रहा है।
हम्म
अगर बच्चे की नॉन वर्बल लैंग्वेज भी सही है तो we can wait up till two years of age, but अगर बच्चे की नॉन वर्बल लैंग्वेज भी नहीं आई है डेढ़ साल तक, तो डेफिनेटली अपने पीडियाट्रिशियन से कंसल्ट करके स्पीच डिले या ऑटिज्म का इवेलुएट करवाएं।
जब कोई पेरेंट्स आपके पास ये इशू लेकर आते हैं तो आप किस चीज़ को ढूंढते हो उस बच्चे में?
सबसे पहली चीज़, ये जो फाइव पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं, अगर इनमें से कोई भी पॉइंट्स बच्चे में पॉजिटिव है तो we go for formal screening for autism.
जी।
एक एम चैट करके स्कोरिंग आती है जिसमें क्वेश्चन आंसर्स रहते हैं, वो हमें पॉइंट्स बताते हैं कि बच्चा अगर इस पॉइंट से ऊपर है तो वो बच्चा ऑटिस्टिक है, वो माइल्ड है, मीडियम है, मॉडरेट है या सिवियर है। ऑटिज्म एक बार डिटेक्ट हो जाए तो हम उसकी अर्ली इंटरवेंशनल थेरेपी स्टार्ट करते हैं in the form of occupational therapy, speech therapy या ए बी ए थेरेपी। तो आजकल अगर आप जितनी जल्दी ऑटिज्म डिटेक्ट करें उतनी जल्दी बच्चे में इंटरवेंशन कर सकते हैं और उतना ही अच्छा आउटकम है इसका।
ऑटिज्म के डाउनसाइड्स क्या होते हैं?
ऑटिज्म का प्रॉब्लम ये है, अगर आप उसको टाइमली ट्रीट नहीं करो, अगर बच्चा यूजली इंडियन सेटिंग में यही प्रॉब्लम रहती है कि नहीं बच्चा बोल नहीं रहा है, कोई नहीं बच्चा शाय है, बच्चा पॉइंटिंग नहीं कर रहा है, कोई नहीं बच्चा सीखा नहीं है, तीन तीन साल तक पेरेंट्स वेट करते हैं जब तक उनको स्कूल में कंप्लेन नहीं आनी शुरू होती है। जब बच्चा स्कूल में जा रहा है तब कंप्लेन आती है, then they take it seriously. अगर वो उनको इन पांचों में से कोई साइंस दिखते हैं तो अपने doctor के पास जाएं, उसको डायग्नोज करवाएं एंड ट्रीट करें, क्योंकि अगर आप ट्रीट नहीं करोगे फर्स्ट थ्री इयर्स में बच्चे का एट्टी परसेंट ब्रेन बन चुका होता है। इस दौरान अगर आप बच्चे को टाइम पे थेरेपी स्टार्ट कर दोगे तो there are chances that it might revert back to normal. जितना आप लेट थेरेपी स्टार्ट करोगे उतनी चांसेस हैं कि बच्चे को आगे जाके सोशल इंट्रैक्शन में प्रॉब्लम आएगी।
प्रॉब्लम होगी। Okay, coming back to screen time, तो आप कह रहे हो कि Screen Time की वजह से ऑटिज्म एक्चुअली किसी में डेवलप हो सकता है।
हाँ, अगर उसको जेनेटिक पोटेंशियल है, first of all the major cause is genetics. अगर उस बच्चे में जेनेटिक पोटेंशियल है कि इसको ऑटिज्म का रिस्क है, उसको ये ट्रिगर मिल जाए एक्सेसिव Screen Time, तो उसमें ऑटिज्म के सिम्टम्स आ जाएंगे।
हम्म
तो excessive screen time is just a trigger in a child जिसमें जेनेटिक पोटेंशियल है ऑटिज्म होने का।
ओके, ग्राउंड रूल, दो साल की उम्र तक स्क्रीन नहीं दिखानी चाहिए, बताना भी नहीं चाहिए कि स्क्रीन्स इस दुनिया में हैं।
बिल्कुल भी yes, true, because if you expose your child to screen time less than two years, इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट्स हैं which I have told you.
Okay, आंखें भी खराब हो सकती है ऑब्वियसली।
बहुत, या that is well known vision problems.
ओके, ये मेन चीज़। आजकल चश्मे कब लगते हैं बच्चों को?
चश्मे का नंबर फर्स्ट ऑफ ऑल ये काफ़ी केसेस में जेनेटिक रहता है।
ठीक है, इसमें ऐसा नहीं है कि आपने देखा होगा काफ़ी बच्चे स्क्रीन देखते हैं उनको चश्मा नहीं है, कई बच्चे कम देखते हैं स्क्रीन या हार्डली नहीं देखते उनको भी चश्मा है।
जी।
तो नंबर वन रीज़न आजकल जो चश्मे लग रहे हैं बच्चों को, इट इज़ जेनेटिक्स. उनको अगर जेनेटिक टेंडेंसी है, जैसे दोनों पेरेंट्स को अगर चश्मा है तो there are chances, high chances कि बच्चे को भी चश्मा हो सकता है, बट दैट डजेंट मीन कि पेरेंट्स को नहीं है तो बच्चे को नहीं हो सकता है। It might start from this generation also. Number two reason is environmental factors and what you are eating, what lifestyle you are following. And number three is excessive screen time, जो सबको पता है, ज़्यादा टीवी या मोबाइल देखने से चश्मा लग जाता है।
ओके, यहाँ भी आप ये मानते हो कि पेरेंट्स को एक एग्जाम्पल सेट करना चाहिए, खुद Screen Time रिड्यूस करना चाहिए, राइट?
बिल्कुल बिल्कुल। अगर पेरेंट्स खुद मोबाइल देखेंगे फुल टाइम पे, how can they expect their child कि वो मोबाइल ना देखें?
जी।
तो you should be the role model. आप खुद अगर ऑफिस से आते हो, अपने काम से आते हो और मोबाइल में लग जाओगे तो बच्चे भी वही सीखेंगे।
आ, मेरे इंडस्ट्री में ना हर किसी को मोबाइल एडिक्शन ज़्यादा है। आई फील कि आज के ज़माने में हर किसी को मोबाइल एडिक्शन है ही।
हर किसी।
मेरे इंडस्ट्री में थोड़ी सी ज़्यादा है मीडिया की वजह से, Social Media की वजह से, स्टैट्स चेक करने पड़ते हैं वगैरह वगैरह। आ, मैंने खुद में नोटिस किया कि मेरे सोशल रिलेशनशिप्स पर इम्पैक्ट पड़ रहा था मोबाइल यूजेज की वजह से, और एक कॉन्शियस एफर्ट किया मैंने कि अगर मैं कोई भी सोशल सिचुएशन में हूँ, दोस्तों के साथ, आ, एक डेट पे हूँ या फैमिली के साथ हूँ, मैं मोबाइल दूर रखता हूँ। बस अगर इतना किया ना, आपकी मोबाइल एडिक्शन हल्के से कम हो जाती है। बट आई एम अज्यूमिंग कि पेरेंट बनने के बाद ये ग्राउंड रूल रहना चाहिए कि अगर बच्चे के साथ बॉन्डिंग फॉर्म करनी है, मोबाइल थोड़ा सा दूर रखो।
बिल्कुल, that is very important because mobile अगर बच्चे के सामने रहेगा तो बच्चे को भी मन करेगा कि हम देखें। अगर पेरेंट्स देखते रहेंगे तो बच्चे का भी मन करता है हम भी मोबाइल देखें। प्लस हमने इतने सारे ऑटिस्टिक बच्चे देखे हैं जिनका मोबाइल हमने बंद कर दिया है, मोर देन फिफ्टी परसेंट सिम्टम्स उनके कम हो गए हैं just by stopping all the screen time.
Okay.
तो Screen Time हर बिहेवियरल सिम्टम्स को एग्रीवेट करता है। Screen Time बंद करने से आपके, आप खुद नोटिस करोगे आपके बच्चे में चिड़चिड़ापन कम हो जाएगा, बच्चा सोशली बहुत इम्प्रूव हो जाएगा, इंटरेक्ट करेगा, बच्चे के जो अगर ऑटिज्म है तो उसके सिम्टम्स काफ़ी कम हो जाएंगे।
हम्म, ओके। और बच्चा शायद कोहली या स्मृति मंधाना बनेगा।
Definitely he will focus more on physical activities या फिर वो उसका जो गोल है।
अगर आपको ये क्लिप अच्छा लगा तो ऐसे ही हजार क्लिप्स अपलोड किए गए हैं इस चैनल पर, बस देखते जाओ और सीखते जाओ।